पढ़ रहे हैं तो इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं शेख। जो लोग इल्म रखते हैं वो सियासत भी अप्लाई कर रहे हैं और चालें भी चल रहे हैं।
हम्म।
तो इसकी लिमिट क्या होगी शेख?
हम्म।
जैसा कि हम लोगों ने अभी देखा कि अब्दुल मलिक जो हैं बहुत सारे पॉलिटिक्स कर रहे हैं और इनके वालिद साहब भी थे मरवान, वो अपने बेटे को यमन का गवर्नर बना के जब भेज रहे हैं तो बोलते हैं कि एक एक कबीले के जो है सरदार से मिलो कि ताकि उनको लगे कि उनके बहुत ख़ास हो।
हम्म, जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ जी हाँ, वो मैंने पहले पहले बताया था आपको। जी हाँ। और ये इसको इसी को पॉलिटिक्स कहा जाता है।
तो इसकी
जी हाँ। जी।
नहीं शेख, इसको शरीयत के हुदूद में कैसे देखें शेख? क्या ये सारी चीज़ें जायज़ होंगी?
ये कभी भी जो है ये सारी चीजें जो है आप एक बात को नोट कर लीजिए कि शरीयत की जो हदूद है, शरीयत के हदूद से अगर आप इनको नापेंगे, शरीयत के मसाइल से नापेंगे, तो अब्दुल मलिक ने जो कुछ भी किया, जो अभी जो बातें आज के दर्स में आपके सामने थी, जाहिर सी बात है कि इसमें से कोई भी चीज़ सही नहीं है। समझ रहे हैं ना? और धोखे से कत्ल करना, सब करना, सब जो है क्या ये शरीयत का हिस्सा है?
जी शेख।
वो अपनी हुकूमत को मजबूत करने के लिए लोग इस तरह की चीज़ें करते हैं और करते रहे हैं। तो तारीख पढ़ने से एक चीज़ आपको ये ज़रूर समझ में आएगी कि जो बहुत सारी चीज़ें आज के दौर में आप सुनते हैं कर, जो है कर, तो ये पहले भी चीज़ें इस तरह की होती रही हैं और उन चीज़ों का हमें अंदाज़ा होता है, पढ़ते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है। तो पहले से भी अल्लाह के फज़ल करम से हम जानते हैं, तो इसलिए हम इन चीज़ों के ताल्लुक़ से समझने में बड़ी आसानी होती है कि सियासत में लोग इस तरह से पहले भी करते रहे हैं। ये कोई <clears throat> ये गंदी सियासत ही कहलाती है। सियासत अच्छी भी होती है अगर उसको अच्छे अंदाज से उसी चीज़ को चलाए, सबको साथ लेकर के चलने का जो मसला है अच्छे अंदाज से लेकर के चलें तो अच्छी चीज़ भी होती है। तो इसमें शरीयत की हदूद के बारे में मत सोचिए, ये सारे मसले जो है ना ये शरीयत के मुताबिक नहीं हो रहे, वो शरीयत से हटके ही हो रहे हैं। जी।
क्या इसी को हम लोग ये उस Hadith को सामने रख के ये कहेंगे शेख कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अ, जो खलीफा मतलब जो खिलाफत चलेगी तीस साल वो नबूवत के मुताबिक होगी।
जी वो तो बहुत तो Hadith में ही है ना, वो सही Hadith है।
ठीक, हम लोग वही समझेंगे कि जो सही था बाकी सब होगा तो बहुत सारी पॉलिटिक्स होगी।
उसके बाद चीज़ें अच्छी भी रही, बाज़ दौर में कुछ चीज़ें अच्छी भी हुई, कुछ चीज़ें जो है गलत भी हुई। वो मुकम्मल तरीके से जो था कि सब वो इस्लाम को फॉलो किया गया हो मुकम्मल तरीके से, तो वैसा नहीं हुआ। ऐसी चीज़ें बहुत सारी हुई हैं खुलफा से। अभी तो ये बहुत कम है, अभी जो आप सुन रहे हैं ना, अभी ये बहुत कम है। जैसे जैसे ये आगे बढ़ती जाएगी तारीख, अभी इससे भी ज़्यादा जो है बुरे हालात आए।
समझ रहे हैं आप बात को?
जी जी।
तभी मत घबराइए, अभी तो ये बनु उमैया की हुकूमत है। ये बनु उमैया के बाद जो बनु अब्बासिया की हुकूमत शुरू कैसे होती है, जब वो तारीख आपके सामने आ गई, कितने लोगों को मारा गया है उसमें और कितने मुसलमानों को कत्ल किया गया है, वो जब चीज़ें आएंगी और क्या क्या उसूल थे और किन उसूलों के तहत फिर उनको भी मारा गया, ये कत्ल कैसे होते थे, तो जो वो सब, तो ये तो फिर आपको बहुत मामूली लगेगा वो। अभी तो मुसअब बिन उमैर की बात है और अब्दुल्ला बिन जुबैर के साथ जो मुकाबला होता है ना मक्के के अंदर, वो आगे आने वाला है, तो वो थोड़ा और भी भयानक है ना इससे, जहाँ हज्जाज बिन यूसुफ का मामला।
जी जी।
ठीक है।
जी जी जी।
हम्म।